परिचाय से, हम आव्योग के सिध्धान्त को कहां लागू करते हैं? बेटा, हम आव्योग का उप्योग रेखिये समीकरण की प्रणाली की साहत तथा सरल विधी को प्राप्त करने के लिए करते हैं. विभिनिक कम्प्यूटर अनुप्रयोगों के लिए क्या हम आव्योग का उप्योग कर सकते हैं? आव्यूह के संकेतन और संक्रियाओं का उपयोग परसनल कंप्यूटर के लिए Electronic Spreadsheet प्रोग्राम में किया जाता है जिसका बारी-बारी से व्यापार तथा विज्ञान के विभिनिक शेत्रों में प्रयोग किया जाता है जैसे बजट, बिकरी प्रक्षेपन, लागत अनुमान, प्रयोग के परिणामों के विशलेशन आदी में सर, क्या आव्यूहों का गुणा किया जा सकता है? हाँ, हम आव्यूहों का गुणा कर सकते हैं इसकी विधी अलग है, क्या तुम सीखना चाहते हो? हाँ सर ठीक है, आज मैं तुम्हें आव्यूहों के गुणन के बारे में सिखाऊंगा उद्देश इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे एक अधिश से एक आव्यूहों में गुणा करना एक आव्यूहों के योगफल के गुण धर्म को समझना एक अधिश कुणन के गुण धर्म को जानना आव्यूहों के गुणन की विधी को जानना एक आव्यूह के गुणन के गुण धर्मों को समझना एक अधिश से एक आव्यूह का गुणन आव्यूह के गुणन के दू प्रकार होते हैं अधिश गुड़न तथा आवियो गुड़न आसान है हम बस एक नियस संख्य लेते हैं जिसे एक अधिश कहा जाता है तथा उसका गुड़न आवियो की प्रतेक प्रविष्थी से करते हैं दिये गए आवियो ए के लिए दू ए ग्याद कीजिए। दू ए ग्याद करने के लिए प्रथम अधिश गुणन करने के लिए हम सिर्फ एक दू का गुणा आवियों में प्रत्यक प्रविष्थी से करते हैं। अथा उत्तर निम्न है। आवियो का रिण आवियो, आवियो के रिण आवियो को घटा ए से निरुपित किया जाता है। हम निरुपित करते हैं घटा ए बराबर घटा एक ए। आवियों के योगफल के गुण धर्म वास्तविक संख्याओं के लिए योगफल के आधार भूत गुण धर्म आवियों के लिए भी सत्य है मान लिजिए कि A, B तथा C, M कोड़ा N आवियों हों तब 1. A जमा B बराबर, B जमा A जोकी क्रम विनिमय का गुण धर्म है 2. सहचर्य गुण धर्म है A जमा B जमा C बराबर, A जमा B जमा C 3. योग का तस्समक एक M गुणा N आवियों ओ इस तरह है कि A जमा O बराबर A 4. योग का प्रतिलों किसी M गुणा N आवियों A के लिए एक M गुणा N आवियों B घटा A कहा जाता है, इस तरह है कि A जमा B बराबर O अदिश गुणन का गुण धर्म स्वाधारण बीच गुणित के सभी नियम आवियों के योगफल या व्यवकलन अथ्वा उनके अदिशों के गुणन पर आधारित हैं प्रथम गुण धर्म है यदि A तथा B समान कोटी की दो आवियों हों तथा यदि के एक अदिश हो तब के ए जमा B बराबर के ए जमा के बी एक अन्य गुण धर्म है यदि के एक तथा के दो तो अदिश हैं एवं यदि A एक आवियों है तब के एक जमा के दो A बराबर के एक ए जमा के दो A तथा के एक के दो A बराबर के दो के एक A आवियों का गुणन फल हम दो आवियों का गुणा कर सकते हैं यदी और केवल यदी प्रतम आवियों के स्तंभों की संख्या दूतिय आवियों की पंक्तियों की संख्या के बराबर हो अन्य था दो आवियों का गुणन आपरिभाशित होता है आव्यों के गुणन की कोटी है प्रथम आव्यों की पंक्ती गुणा दूतिय आव्यों का इस्दंब आव्यों के गुणन की विधी चलिए अब दो आव्यों के गुणन की विधी सीखते हैं आईए एक सामान ने दो गुणा तीन आव्यू से एक तीन गुणा दो आव्यू का गुणन करते हैं। उत्तर एक दो गुणा दो आव्यू होगा। हम क्रमशा आव्यवों को जोड़ते और गुणा करते हैं। हम प्रतम आव्यू की पहली पंक्ती लेते हैं। दो आव्यू के प्रतम इस्तंभ में एक एक आव्यम में बारी बारी से नीचे की ओर गुणा करते हैं। हम परिणामी गुणन को जोड़ते हैं। हमारा उत्तर आव्यू में इस्तिति ए ग्यारा बाए शीर्ष में रखा जाता हम प्रतम आवियो की पहली पंक्ती तथा दूतिय आवियो के दूसरे स्थम्भ के लिए यही प्रक्रिया करते हैं, परिणाम को ए 12 इस्थिती में रखा जाता है, अब प्रतम आवियो की दूसरी पंक्ती के लिए तथा दूतिय आवियो की पहली पंक्ती के लिए करते हैं, पर परिणाम को A21 इस्थिति में रखा जाता है। अंत में हम प्रथम आव्यों की दूसरी पंक्ती तथा दूतिय आव्यों के दूसरे स्थम्ब के लिए करते हैं। परिणाम को A22 इस्थिति में रखा जाता है। तथा हमारी दो आव्यों के गुणन का परिणाम इस प्रकार है। उधारण दो आवियू हो दिये गए हैं दिरणे लीजिए कि किस आवियू के गुणन A, B अथवा B, A को परिभाशित किया गया है तथा उसका आगलन कीजिए चूंकि A दो गुणा तीन है तथा B तीन गुणा चार है उसक्रम में गुणन A, B परिभाशित है तथा गुणन आवियू A, B का परिडाम होगा दो गुणा चार गुणन B, A अपरिभाशित है चूंकि पहले गुणन खंड B में चार स्तंभ हैं किन्तु दूतिये गुणन खंड A में केवल दो पंक्तिया हैं गुणन को परिभाशित करने के लिए प्रतम आवियू के स्तंभों की संख्या डूतिये आवियू की पंक्ति की संख्या से मेल खानी चाहिए हल, A में पंक्ति 1 तथा B में स्तंभ 1 का डौट गुणन लेने पर A, B में 1-1 प्रविष्ठी मिलती है A, B में 1-1 प्रविष्ठी 1 है पंक्ति को पूर्ण किया जाद चुका है जो A, B में 1-4 प्रविष्ठी देता है अब A, B की दूजिये पंक्ति के लिए A में पंक्ति 2 तथा B में स्तंभ 1 का डौट गुणन A, B में 2-1 प्रविष्ठी देता है तथा A में पंक्ती 2 तथा B में इस्तंभ 2 का डौट कुड़न A B में 2-2 प्रविष्ठी देता है अंत में B में इस्तंभ 3 और 4 के साथ A में पंक्ती 2 का डौट कुड़न लेने पर A B में क्रमशा 2-3 तथा 2-4 प्रविष्ठी प्राप्त होती है अतैव AB को हल किया जा सकता है पंक्ति अनुसार पहली पंक्ति 1, 3, घटा 2, घटा 2, दूसरी पंक्ति घटा 10, 11, घटा 10, 19 आवियों के गुणन के दौरान विचार किये जाने वाले कुछ बिंदू यदि AB परिभाशित है तब BA परिभाशित होना चाहिए आवियों के गुणन की अक्रम विनिमेता यहां तक कि अगर AB तथा BA दोनों परिभाशित हों तो ये आवशक नहीं है कि AB पराबर BA होगा आवियों के गुणन के गुण धर्म आवियों का गुणन सहचर्य होता है उधारनार्थ तीन आव्यू A, B तथा C दिये गए हैं अधा निम्निलिखित पहचान सर्वथा सत्य है A, B गुणा C बराबर A, B, C योग में आव्यू का गुणन वित्रण होता है A, B, C बराबर A, B, C गुणक पहचान का अस्तित्व प्रतेक वर्ग आव्यू A के लिए समान कोटी की एक तस्समग आव्यू अस्तित्व में इस तरह है की I, A बराबर A, I, बराबर A उधारन X तथा Y क्यात कीजिए यदि X जमावाई पराबर है आव्यू पंक्ति अनुसार पहली पंक्ती 7-09, दूसरी पंक्ती 2-5 के तथा X घटा Y पराबर है आव्यू पंक्ति अनुसार पहली पंक्ती 3-09, दूसरी पंक्ती 0-03 के हल, X जमावाई तथा X घटा Y दिया गया है इसे एक तथा 2 के रूप में चिनित कीजिए अब समीकरण एक तथा 2 को जोडते हैं हमें प्राब्त होता है दो X बराबर आव्यू पंक्ति अनुसार पहली पंक्ती 10-09, दूसरी पंक्ती 2-8 इसलिए X पराबर है आव्यू पंक्ति अनुसार पहली पंक्ती 5-09, दूसरी पंक्ती 1-4 अब X जमावाई में X कमान रखने पर तथा हल करने पर हमें प्राप्त होता है आवियो वाई बराबर है पंग्ति अनुसार पहली पंग्ती दो शून्ने दूसरी पंग्ती एक एक के क्या आप चानते हैं आवियो का उप्योग समानेता लंबे समीकरण को हल करने के लिए बीच गडित में किया जाता है चरों जैसे की एक्स तथा वाई लिये गए हैं तथा संख्याओं के वर्ग या आयताकार ग्रिट बनाने के लिए परिडामी संख्याओं को पंग्ती एवं इस्तंभों में वेवस्थित किया गया है प्रश्णों को और अधिक सहज़ता से हल करने के लिए इन संख्याओं की गड़ना की जाती है सारांश आईए हमने जो कुछ तीखा है उसे संक्षेप में तोहराएं घटा ए बराबर घटा एक गुणा ए घटा बी बराबर ए जमा घटा एक गुणा बी अ जमा बी बराबर बी जमा ए जमा बी जमा सी बराबर ए जमा बी जमा सी जहां ए बी तथा सी समान कोटी की है K गुणा A जमा B बराबर K गुणा A जमा K गुणा B जहां A तथा B समान कोटी की हैं, K अचर है K जमा L गुणा A बराबर K गुणा A जमा L गुणा A जहां K तथा L अचर है हम दो आवियों का गुणा कर सकते हैं यदी और केवल यदी पहले आवियों के स्तंभों की संख्या दूसरे आवियों की पंक्तियों की संख्या के बराबर हो A गुणा B C बराबर A B गुणा C